मर्दिप्रदेश के सागर कलेक्टर संदीप जी आर के पास जन सुनवाई के दोरान एक बुजुर्ग मरत महिला पहुंची जी हाँ आपको सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लगेगा कि मरत महिला लेकन यह सच है 90 साल की बुजुर्ग महिला को एक साल पहले मरत घूसित कर दिया गया अब 90 वर्षी बुजुर्ग महिला अपने जीबेथ होने की गोहार जिला कलेक्टर की दरवार में लगा रही है स्रीजी साइन बोड एंड एलेडी डिस्पले आधूनिक मसीनों से एलेडी बोड लेटर एंड एटू जेड ग्राफिक्स तो अब सहर से दूर क्यों जाना पता स्रीजी साइन बोड मंगलगिरी रोड सागर मध्यप्रदेश दरसल सागर कलेक्टर संदीप जीयार के पास जन सुनवाई के दोरान बंडा के ग्राम बसोना नवासी 90 वर्षिय जमुना बाई अपने जीबित होने की गुहार लेकर पहुँची ब्रद्य महिला का कहना है कि एक साल हो गए उन्हें ब्रद्धा पैंसन नहीं मिल रही है और सरकारी रिकॉर्ड में उन्हें म्रत गोसित कर दिया गया है इतना ही नहीं समगर आईडी में भी उन्हें म्रत गोसित कर उनकी आईडी भी बंद कर दी गई इस बजा से उन्हें ब्रध्धा पैंसन नहीं मिल रही है जबकि वह जिन्दा है और उन्होंने जन सुनवाई में जिला कलेक्टर संदीप जी आर के सामने अपने जीवित होने की बात कही और कहा कि साहब मैं अभी जिन्दा हूँ मरी नहीं हूँ इनकी ब्रध्धा पैंसन नहीं आ रही है पता नहीं है बैसे हम कई बार तो साहे गड़ गए बंडा गए सरपन सचयों के पास गए और वहां जब दिखवाई इनकी आईडी तो इनकी आईडी बंद कर दे गए और बता रहे है कि तो मिरत भोसित हो गई एक साल से नहीं आ रही बहाराल इस पूरे मामले में ब्रध्ध महिला ने जिला कलेक्टर संदीब जी आर से सरकारी रिकॉर्ड में सुधार कार करवा कर उन्हें पैंसन दिलवाने की मांग की है ब्यूरू रिपोर्ट सागर एक्सप्रेशने उज़ स्रीजी साइन बोर्ड एंड एलेडी डिस्प्ले आधूनिक मसीनों से एलेडी बोर्ड लेटर एंड एटू जेड ग्राफिक्स तो अब सहर से दूर क्यों जाना पता स्रीजी साइन बोर्ड मंगलगरी रोड सागर मध्यप्रदेश प्रदेश